Good morning everyone, welcome to AANDMCIVIL और मैं हूं आपके साथ ASHWANI SHARMA। कैसे हो सब लोग? घंज, नीतू, सौरभ, गुड मॉर्निंग। कैसे हो सब? क्या हाल चाल है सबका, एक बार जल्दी से बताइए। और मुझे बताओ भाई, अगर ऑडियो वीडियो सब सही है तो शुरू करें क्लास को। edm टॉपिक हमारा पेंडिंग है, कल हमने शुरू किया था और आज कोशिश करेंगे कि ख़त्म हो जाए। जल्दी से एक बार मुझे बताइए कि ऑडियो वीडियो सब चीज़ें सही हैं या नहीं, आवाज़ में या वीडियो में कोई दिक्कत तो नहीं है? ठीक है, चलिए, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो फिर शुरू करते हैं हमारा जो पेंडिंग टॉपिक बच गया था edm का। आज टाइम से उठ गई, बहुत बढ़िया, मुबारक हो। जय हिंद भाई ऑलराउंड। चलो शुरू करते हैं हम अपने edm टॉपिक को जो हमारे पास पेंडिंग था। देखिए, कल हमने शुरुआत करी थी edm टॉपिक की, एक बार थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं, समझ लेते हैं वापस कि भाई क्या-क्या चीज़ें हमने पढ़ी थी। देखिए, कल हमने देखा था edm के बारे में कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिस्टेंस मेजरमेंट होता है। तीन तरह के हमारे पास डिस्टेंस मेजरमेंट करने के तरीके होते हैं, डीडीएम, ओडीएम और edm। ठीक है, टेप चेन से हमने डीडीएम किया था और टेक्योमेट्री वगैरह से ओडीएम, और edm के अंदर हम लोगों ने एक्यूरेसी कितनी अच्छी, अ, अचीव कर ली थी और रेंज भी हमारी काफ़ी ज़्यादा अचीव हमने कर ली थी। फिर हमने देखा था कि डिस्टेंसेस हम लोग जब मेजर करते हैं edm की हेल्प से तो क्या प्रोसीजर रहता है हमारा, जनरेशन, प्रोपेगेशन, रिफ्लेक्शन और रिसेप्शन। ये एक हमारा एक सीक्वेंस जो है वो फॉलो किया जाता है edm, अ, के अंदर जो हम करते हैं। मतलब यहाँ पे हमारी लाइट रेज जो है वो जनरेट करी जाती है इंस्ट्रूमेंट के अंदर से। प्रोपेगेशन, अ, का मतलब है कि यहाँ पे हमारी वेव्स जो है वो ट्रेवल करती हैं, रिफ्लेक्शन आपकी वेव्स जो है रिफ्लेक्ट करके वापस आती हैं, और रिसेप्शन हमारा रिसीवर जो होता है वो रिसीव करता है। हाँ जी, गुड मॉर्निंग प्रकाश जी, नेगी जी। edm मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिस्टेंस मेजरमेंट, भाई नया टॉपिक आ रहा है आजकल edm, अ, SURVEYING के अंदर। फिर हमने देखा था कि हमारे पास रेडियो वेव्स मॉड्यूलेटेड और इंफ्रारेड वेव्स के फॉर्म में edm जो है वो काम करता है। फिर हमने देखा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हमारी क्या होती हैं, साइनोसॉइडल वेव होती है, ठीक है, similar to sinusoidal wave. Lambda देखा था, एम्पलीट्यूड वगैरह सब इसमें हमने देखा था। कॉम्प्लेक्स नेचर की होती है, वैक्यूम में भी ट्रेवल करती है और इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स का इस्तेमाल करके वेव हमारी ट्रेवल करती हैं। फिर हमने कुछ यहाँ पे हमारे पैरामीटर्स देखे थे, लैम्डा क्या होता है, वी क्या होता है, फ्रीक्वेंसी, ये सब चीज़ें हमने थोड़ी बहुत समझी थी edm के बारे में। आज हम देखने वाले हैं कि हमारे पास सबसे पहले तो हम देखेंगे स्पेक्ट्रम ऑफ वेव, वेव से पहले हम एक चीज़ और देखने वाले हैं और वो है फेज़। जो हमने कल बात करी थी कि हमारा फेज़ डिफरेंस पे हमारा, हमारी जो वेव है वो काम करती है। फेज़ का मतलब होता है बेसिकली फ्रैक्शन ऑफ वेवलेंथ। आपकी जो एक वेवलेंथ है उसका कुछ हिस्सा, उसको हम फेज़ बोलते हैं कि कौन से फेज़ में आपकी वेव जो है वो ट्रेवल कर रही है। ठीक है, यहाँ पे लिख लेते हैं हम, फाई से रिप्रेजेंट किया जाता है फेज़ को। ठीक है, जैसे हम लोगों ने यहाँ पे अपनी वेव जो है वो बताई थी, तो ये इस तरीके से वेव जो है ट्रेवल कर रही है। तो ये बेसिकली अलग अलग फेजेस में डिवाइड कर दी जाती है। पहला, मान लो ये पहला फेज़ है, ये दूसरा फेज़ है, ये तीसरा फेज़ है, यहाँ से यहाँ तक, ये चौथा फेज़। यहाँ पे आपकी एक वेव कंप्लीट हो गई, एक वेवलेंथ कंप्लीट हो गई। तो इसी के ही हम कह सकते हैं कि फ्रैक्शन जो होते हैं उसी को हम फेज़ के अंदर, उसी को फेज़ बोलते हैं। पहले फेज़ में है, दूसरे में है, तीसरे में है, चौथे में, किस फेज़ में हमारी वेव जो है ट्रेवल कर रही है या हमें वापस मिल रही है, किस फेज़ में हमने भेजी थी और किस फेज़ में वापस मिल रही है। यही फेज़ डिफरेंस हमें बताता है कि हमारे पास कितना डिस्टेंस है इंस्ट्रूमेंट और दूसरे पॉइंट के बीच में। हाँ जी भाई, चलिए फेज़, पहले तो इसकी छोटी सी डेफिनेशन लिख लेते हैं कि ये क्या होता है। Phase of wave means, it means fraction of a wavelength और साइकिल, वेवलेंथ और साइकिल। साइकिल मतलब एक वेवलेंथ कंप्लीट कर लेना, मतलब एक साइकिल कंप्लीट कर लेना। तो उसी का ही एक छोटा सा हिस्सा है। मान लो 360 डिग्री की हमारी एक साइकिल है, तो उसी के अंदर हमने नब्बे नब्बे डिग्री के चार फेज जो हैं वो बांट दिए। इस तरीके से हम लोग फेज बात करते हैं। तो यहाँ पे लिख लेते हैं एक साइकिल या फिर एक वेवलेंथ जो है वो हमारी जीरो से 360 डिग्री वेरी करती है। वन फेज नहीं, sorry, one wavelength, one wavelength और cycle ranges from zero degree to 360 degree. Zero से लेके 360 डिग्री के बीच में हमारे जो है साइकिल और वेवलेंथ ये वेरी करते हैं कि भाई या तो ज़ीरो डिग्री में होगा साइकिल और वेवलेंथ जो है जनरली आमतौर पे, जैसे मैंने यहाँ पे आपको बताया कि भाई ये इस तरीके से ये यहाँ तक, ये 90 डिग्री यहाँ पे हो गया, 180 डिग्री यहाँ पे हो गया, यहाँ पे आपका 270 और यहाँ पे आपका 360, यहाँ पे आपका एक वेवलेंथ और या फिर एक साइकिल हमारा कंप्लीट हो गया। तो ये जीरो डिग्री से लेके 360 डिग्री तक वेरी करते हैं और ये 90-90 डिग्री के हमने चार फेज में बांट दिया। इस तरीके से फेज होता है और साइकिल या फिर वेवलेंथ काम करती है। अब हम बात कर लेते हैं हमारे पास जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम का मतलब क्या है कि हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक spectrum. Electromagnetic spectrum क्या है बेसिकली? यहाँ पे हमें पता चलता है कि अलग अलग तरह की वेव्स हमें किस पर्टिकुलर वेवलेंथ में मिलती हैं और किस फ्रीक्वेंसी रेंज में हमें वो वेवलेंथ देखने को मिलती हैं। ठीक है, मतलब अगर मैं बात करूँ फ्रीक्वेंसी की तो अगर ten raise to power four और ten raise to power six hertz के बीच में अगर मैं फ्रीक्वेंसी रखता हूँ और वेवलेंथ मैं रखता हूँ टेन रेज टू पावर फोर और टेन रेज टू पावर टू के बीच में, approx ten raise to power three, मतलब वन थाउजेंड मीटर। ठीक है, तो अगर एक किलोमीटर की लगभग हमारी वेवलेंथ की बात करी जाए और ten raise to power five और सिक्स के फोर और सिक्स के बीच में अगर मैं वेवलेंथ फ्रीक्वेंसी रखता हूँ तो जो वेव्स मुझे देखने को मिलेंगी वो कौन सी होंगी? लॉन्ग वेव्स। यहाँ पे बेसिकली अलग अलग वेव्स का यहाँ पे हम देखेंगे कि अलग अलग वेव्स का जो एग्जिस्टेंस है वो किस कैटेगरी में या किस रेंज में हमें मिलता है। मतलब जैसे आप लोग एक्सरे का नाम सुनते हो तो एक्सरे का मतलब क्या है, इनकी प्रॉपर्टीज होती हैं कुछ कि भाई एक्सरेज की वेवलेंथ कितनी होती है, इनकी फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, ये हमें लगभग टेन रेस्ट पर नाइन मीटर वेवलेंथ में मिलती हैं और टेन रेस्ट पावर सेवनटीन से ज्यादा की हमें फ्रीक्वेंसी रखनी पड़ती है, तब जाके हमें कहीं एक्सरेज जो है जनरेट हो पाएंगी या फिर एक्सरेज हमें मिलती हैं। ठीक है, तो ये अलग अलग तरह की हमारी जो लाइट रेज हैं वो हमें मिलती हैं अलग अलग रेंज के अंदर। तो ये आप लोगों के लिए इसके अंदर इंपॉर्टेंस क्या है बेसिकली, क्योंकि इसके अंदर हम अभी इस्तेमाल करने वाले हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का edm इंस्ट्रूमेंट के अंदर। तो वहां पे इनमें से कोई सी भी इंस्ट्रूमेंट आप कोई सी भी लाइट रेज जो इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन जो हम इस्तेमाल करते हैं आमतौर पे वो इस्तेमाल करते हैं माइक्रोवेव्स का इस्तेमाल करते हैं, इंफ्रारेड का करते हैं और हमारी जो विजिबल लाइट होगी हमारी इसका इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, लाइट वेव्स होगी या फिर ये बेसिकली इन तीन रेंजेस में हम लोग काम करते हैं, इंफ्रारेड हो गया, माइक्रोवेव हो गया और विजिबल लाइट हो गया। इन तीन रेंजेस में इन तीन वेव्स का इस्तेमाल करके हम लोग क्या करेंगे, edm के अंदर लाइट रेज एमिट करवाएंगे और अपना डिस्टेंस मेजरमेंट जो है वो करवाएंगे। तो माइक्रोवेव जो है ये हमारी किस फ्रीक्वेंसी रेंज में काम करती है, ये टेन रेज टू पावर एट से लेकर टेन रेज टू पावर ट्वेल्व के बीच में, मतलब एट से ज्यादा है, टेन रेज टू पावर नाइन से लेकर लगभग टेन रेज टू पावर ट्वेल्व की रेंज में फ्रीक्वेंसी रहती है इसकी। और जीरो से लेकर दस से एक से लेकर सॉरी एक से लेकर ten raise to power minus three तक लगभग अप्रॉक्स इसकी वेवलेंथ रहती है। तो आप लोग ये याद रख सकते हो, ये दोनों तीनों याद रखनी है आपको। याद रखने का मतलब आपको बस ये पता होना चाहिए कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम जो होता है उसके अंदर हमें अलग अलग टाइप की वेव्स नजर आती हैं और कौन सी वेव कितनी फ्रीक्वेंसी पे मिलती है और कितनी वेवलेंथ होती है उसकी, वो हमें इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम से पता चलता है। ये चीज क्लियर। अब हम बात करने वाले हैं बेसिकली यहाँ पे कि भाई हमारे पास अलग अलग तरह के इंस्ट्रूमेंट्स जो होंगे edm के, वो हमारे पास कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं और कौन कौन से एक प्रकार से एक्सरे भी edm है। edm नहीं, edm तो आपका एक्चुअली इंस्ट्रूमेंट का नाम है ना भाई, edm तो आपका इंस्ट्रूमेंट है, edm आपका इंस्ट्रूमेंट है। इंस्ट्रूमेंट आपका जो लाइट रेज यूज करता है वो हमने यहाँ पे देखी है। एक्सरे का भी इस्तेमाल कर सकता है लेकिन हम करते नहीं है, ठीक है। एक्सरेज ये क्योंकि ये हार्मफुल होती है हमारे लिए, हमारे मतलब ह्यूमंस के लिए क्या होती हैं, नुकसानदेह होती हैं, इसलिए हम इसको इस्तेमाल नहीं करते। बाकी हम कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि हम इनको नहीं कर सकते, और महँगी भी पड़ेगी हमें, ठीक है। जो हम इस्तेमाल करते हैं वो इनका इस्तेमाल करते हैं, मतलब किसी इंस्ट्रूमेंट में ये वाली यूज करी जाएगी लाइट रे। जैसे मैं आपको बता रहा था कि आपने क्या किया, लेजर लाइट ली और शीशे पे आपने उसको एमिट कर दिया और वापस रिफ्लेक्ट होकर आपके पास आती है। तो वो जो लाइट रे आप, आपने जो लेजर लाइट से जो लेजर लाइट से जो लाइट निकल रही है बेसिकली, वो लाइट कौन सी होगी, वो जनरली आपकी विजिबल लाइट होती है क्योंकि आप उसको देख सकते हो। तो उसी तरह की, मतलब वो विजिबल है इसलिए आपने क्या किया, वो विजिबल लाइट हो गई, तो विजिबल लाइट का इस्तेमाल कर रही है आपकी लेजर लाइट। ऐसे ही कोई दूसरा इंस्ट्रूमेंट होगा, उसके अंदर इंफ्रारेड भी हो सकता है, माइक्रोवेव हो सकती हैं, अलग अलग तरह की वेव्स हो सकती हैं जो कि वो एमिट कर रहा होगा। हर तरह की वेव हम लोग नहीं देख पाएँगे, सिर्फ इसी रेंज की वेव जो है हमें आँखों से दिखाई देती हैं। हाँ, edm, edm का मतलब इंस्ट्रूमेंट का मतलब कि edm जो है आपका मेथड है, इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डिस्टेंस मेजरमेंट करने का मेथड, उसको edm कहा जाता है। edm के इंस्ट्रूमेंट्स जो होते हैं, edm के अंदर जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं आपके, edm के बेसिस पे जो इंस्ट्रूमेंट काम करते, करते हैं उनके अंदर हम लोग रेज का इस्तेमाल करते हैं, किरणों का इस्तेमाल करते हैं। अब ये रे कौन सी हो सकती है, कोई भी हो सकती है, एक्सरे कर सकते हैं, माइक्रोवेव कर सकते हैं, रेडियो वेव्स कर सकते हैं, लाइट वेव्स कर सकते हैं, कोई सी भी यहाँ पे आप किरण का इस्तेमाल कर सकते हो इसके अंदर इस्तेमाल डिस्टेंस मेजरमेंट करने के लिए, ठीक है। edm का मतलब वही चीज है। हाँ, जब दिन में सूर्य ग्रहण पड़ता है तो एक्सरे से आसानी से देख लेते हैं। वो एक्सरे से नहीं देखते आप, वो एक्चुअली जिस पर्टिकुलर उस पे सरफेस पे एक्सरे आपका इमेज बनाई जाती है ना, उससे देख लेते हो आप लोग। एक्सरेज तो आपकी एमिट की जाती हैं, जैसे कभी आप एक्सरे करवाने जाते हो, मान लो आपका हाथ का एक्सरे आपको करवाना है, तो आपने हाथ रखा, वहाँ से एक्सरे आई और एक्सरे के बाद आपका, आपके हाथ की जो इमेज है बेसिकली हड्डियाँ वड्डियाँ जो है वो आपकी इमेज जो है वो बन जाती है किसी एक पेपर के ऊपर, प्लास्टिक पेपर जैसे आपका होता है। तो जब रेज निकलती हैं तो आपको नजर नहीं आती, ठीक है। रेज जब निकलती हैं तो आपको नजर नहीं आती, वो विजिबल नहीं होती आँखों से, ठीक है। <clears throat> तो चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पे टाइप ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स जो edm के अंदर हम लोग यूज करने वाले हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं माइक्रोवेव्स की।
माइक्रोवेव्स के ऊपर बेस्ड हमारा जो इंस्ट्रूमेंट होता है वो होता है टेलुरोमीटर। टेलुरोमीटर जो डिवाइस होगा हमारा यहाँ पे edm का, वो हमारा बेस्ड होता है, वो इस्तेमाल करता है माइक्रोवेव्स का, ठीक है। टेलुरोमीटर डिवाइस जो होगा और कैसा देखने को होता है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, टेलुरोमीटर कुछ इस तरीके का डिवाइस होता है। ये दो डिवाइसेस हम लोग इस्तेमाल करेंगे, अभी आगे पढ़ेंगे टेलुरोमीटर के बारे में भी। तो ये जो डिवाइस होता है ये आपका क्या करता है, ये माइक्रोवेव्स का इस्तेमाल करता है और सारी वर्किंग जो हमने अभी तक पढ़ी है, जो पूरा प्रोसेस पढ़ा था, वही उसी तरीके से काम करेगा। और ये हमारी जो जनरली माइक्रोवेव जो थी बेसिकली ये डेवलप करी गई थी साउथ अफ्रीका में 1950 में, developed in South Africa in 1950, ठीक है। अब ये जो तीन हम मैंने आपको बताया था कि तीन माइक्रोवेव इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जो है हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं, तो वो तीनों इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। मतलब माइक्रोवेव के बारे में पढ़ेंगे, विजिबल लाइट के बारे में पढ़ेंगे, और जो हमारे पास जो तीसरी थी इंफ्रारेड थी, इन तीनों रेज के बारे में बात करेंगे। बाकी सब हमारे ज़्यादा काम की नहीं है फिलहाल, ठीक है। तो इसकी रेंज बेसिकली कितनी होती है, रेंज जो होती है हमारे यहाँ पे तीन से तीस giga hertz, three to thirty giga hertz frequency range जो होती है। और एक गीगा हर्ट्ज हमारा कितना होता है, one giga hertz equals to ten raise to power nine hertz. तो रेंज क्या होगी, जो इंस्ट्रूमेंट्स हमारे माइक्रोवेव्स का इस्तेमाल करेंगे उनकी रेंज, फ्रीक्वेंसी रेंज क्या रहेगी, ज़्यादा रहेगी, और लार्ज रेंज के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, लार्ज रेंज रहती है इनकी फ्रीक्वेंसी रेंज जो है वो ज़्यादा रहेगी। और ट्रांसमिशन जो रहता है, हाँ जी कोशिश करेंगे कि आज इसको ख़त्म ही कर दें। ट्रांसमिशन रेंज जो रहेगी इसकी वो रहती है अप टू हंड्रेड किलोमीटर्स। ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कि भाई माइक्रोवेव जो है वो आपकी कितनी दूरी तक जा सकती हैं, सौ किलोमीटर की इनकी ट्रांसमिशन रेंज रहती है। तो जो इंस्ट्रूमेंट्स इसको इस्तेमाल करेंगे उनकी जो रेंज रहेगी वो क्या रहेगी, काफ़ी ज़्यादा रहती है, ठीक है। उन इंस्ट्रूमेंट्स की रेंज क्या रहेगी, काफ़ी ज़्यादा रहती है। तो अब बात कर लेते हैं कि और सबसे पहला इंस्ट्रूमेंट मैंने आपको बताया कि कौन सा यूज़ किया था, किया गया था इसके अंदर, टेलुरोमीटर ही हमारा सबसे पहला था, जिसकी टिपिकल जो रेंज रहती है हमारी टेलुरोमीटर की वो आमतौर पर रहती है कितनी, तीस से अस्सी किलोमीटर्स उसकी रेंज रहती है। और एक्यूरेसी की अगर मैं बात करूं तो टेलुरोमीटर की एक्यूरेसी जो है plus minus पंद्रह मिलीमीटर पर किलोमीटर। मतलब ये अगर मैं बात करूँ ये एक्यूरेसी की जो मैंने आपको बताया है तो ये आपके टेलुरोमीटर के लिए मतलब जो डिवाइस इस इस रे का इस्तेमाल करता है, उस डिवाइस के अंदर जो हमें रेंज एक्यूरेसी मिलेगी वो कितनी मिलेगी? अगर मान लो मैं एक किलोमीटर का डिस्टेंस मेजर करता हूँ इस डिवाइस के द्वारा जो कि माइक्रोवेव्स का इस्तेमाल करता है टेलुरोमीटर सपोज, तो उसके अंदर मुझे एक किलोमीटर डिस्टेंस के अंदर जो एरर मिलेगा वो कितना मिलेगा? प्लस माइनस पंद्रह मिलीमीटर का। मतलब एक किलोमीटर पर मुझे प्लस माइनस फिफ्टीन एम एम का एरर मिलेगा। दो किलोमीटर करूँगा तो ये आप इसको बढ़ा सकते हो, डबल कर सकते हो, प्लस माइनस तीस एम एम हो जाएगा। ऐसे ही हर एक किलोमीटर पर मुझे प्लस माइनस पंद्रह एम एम का एरर मिलेगा अगर मैं किसका इस्तेमाल करता हूँ, माइक्रोवेव्स का इस्तेमाल करके टेलीरोमीटर इन, जैसे सपोज मैं डिवाइस अगर इस्तेमाल करता हूँ तो। ये चीज़ क्लियर। तो माइक्रोवेव के लिए हमारे पास इतना काफ़ी है। टेलुरोमीटर हमारा डिवाइस जो इसके ऊपर बेस्ड होता है, ये डेवलप करी गई थी साउथ अफ्रीका में 1950 में। रेंज होती है इसकी तीस से ती, तीन से तीस गीगा हर्ट्ज, एक giga hertz ten raised पर नाइन हर्ट्ज होता है। और लार्ज रेंज की वेव्स होती हैं, ये काफ़ी ज़्यादा लंबी रेंज होती है, 100 किलोमीटर तक ट्रांसमिट करी जा सकती है। एक्यूरेसी जो होगी वो प्लस माइनस पंद्रह मिलीमीटर पर किलोमीटर होती है। ठीक है भाई। और इसकी टेलीरोमीटर की भी टिपिकल रेंज की अगर बात करूं, ये भी लिख देता हूं, इसकी टिपिकल रेंज कितनी होती है हमारी, 30 से 80 किलोमीटर, 30 किलोमीटर से लेकर 80 किलोमीटर तक मेजरमेंट कर सकता है ये। दूसरी तरह की हमारे पास जो हो जाएँगी वो हो जाएँगी विजिबल लाइट इंस्ट्रूमेंट्स, जो visible lights, visible light range को इस्तेमाल करते हैं। जैसे मैंने आपको भी बताया ना, लेजर लाइट जो आपको बताई थी कि लेजर लाइट आपने चलाई यहाँ से जो रेडिश कलर की होती है, शीशे में टकराई और वापस आपने देखी, तो वो क्या है, वो आप देख सकते हो ना, तो वो आपकी विजिबल लाइट रेंज में काम करती है। ठीक है, तो ये आपका जनरली जो विजिबल लाइट रेंज के जो डिवाइसेस हैं, बेसिकली विजिबल लाइट रेंज है बेसिकली, ये इन्वेंट करी गई थी कहाँ पे, ये डेवलप करी गई थी स्वीडन के अंदर, स्वीडन में अर्ली 1950s के अंदर। ठीक है, developed in Sweden in early 1950s by किसके द्वारा करी गई थी, by doctor Eric Bergsten, Eric Bergsten. ठीक है, ये आप लोगों के लिए चीजें इंपॉर्टेंट हो जाती है कि भाई आपकी विजिबल लाइट इंस्ट्रूमेंट्स जो ये कब बनाए गए थे, मतलब विजिबल लाइट के ऊपर बेस्ड जो इंस्ट्रूमेंट्स है कब बनाए गए थे और किसने बनाए थे। क्योंकि अब edm के टॉपिक में इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो है नहीं आपके पास कि बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है, तो यही चीज़ें जो है ये आपको याद करनी पड़ेंगी। जो तीन बेसिकली लाइट रेज है हमारे पास, उन तीनों का तो आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए, क्योंकि पूछ सकता है यार आपसे।
क्वेश्चन कुछ भी आ सकता है। और इन इंस्ट्रूमेंट्स की जो रेंज रहती है वो कितनी रहती है? पाँच से पच्चीस किलोमीटर की। ये तो क्वेश्चन पूछा भी हुआ है आपका एग्ज़ाम के अंदर, ठीक है? ये तो UP triple S C JE के अंदर क्वेश्चन भी आया था। यूपी ट्रिपल एस सी जेई 2016 में क्वेश्चन आया हुआ ये रेंज के ऊपर कि भाई which EDMs have a range of 100 kilometre और which kilometre which EDMs have a range of 25 या 5 किलोमीटर, कुछ ऐसे दिया हुआ था क्वेश्चन। तो उसमें आपको रेंज भी याद रखनी पड़ेगी। तो रेंज पूछ लिया अभी इस बार, तो अगली बार हो सकता है फ्रीक्वेंसी पूछ ले। फ्रीक्वेंसी इनकी कितनी होती है? Frequency range five into ten raise to power fourteen hertz, ठीक है? पाँच into ten raise to power fourteen hertz की फ्रीक्वेंसी का इस्तेमाल करते हैं। माइक्रोवेव से क्या रहती है? ये लोअर रहती है इसकी रेंज, ठीक है? लोअर रेंज देन माइक्रोवेव्स, सबसे ज्यादा माइक्रोवेव की रहेगी, लोअर रेंज देन माइक्रोवेव, ठीक है? कौन सा डेट, मतलब ये इन्वेंशन का ईयर बोल रहे हैं कि भाई कब आ, हमें मतलब इस तरह के इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं विजिबल लाइट के ऊपर बेस्ड जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं वो कब इजाद किए गए थे? 1950 के। इनके अंदर एक्यूरेसी जो मिलती है हमें वो मिलती है, एक्यूरेसी जो होगी हमारी, एक्यूरेसी भी आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है क्योंकि एक्यूरेसी पूछ सकता है। अब इस बार रेंज पूछा है तो अगली बार एक्यूरेसी पूछने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। प्लस माइनस दस एम एम से लेकर प्लस माइनस दो एम एम पर किलोमीटर, ठीक है? प्लस माइनस दस एम एम से लेकर प्लस माइनस दो एम एम पर किलोमीटर इनकी रेंज रहती है, मतलब एक्यूरेसी रहती है, सॉरी। मतलब आपने क्या किया, अगर visible light instrument, visible light के ऊपर बेस्ड, मतलब जो आप एमिट करवाते हो लाइट रे, अगर वो विजिबल लाइट रे करवा रहे हो और इंस्ट्रूमेंट इसके ऊपर बेस्ड है तो आपकी एक्यूरेसी आपको एक किलोमीटर में प्लस माइनस दस से लेकर प्लस माइनस दो एम एम तक मिलेगी। और इसके अलावा ये तो आपकी क्या है, ये बिल्कुल बेसिक इंस्ट्रूमेंट्स की एक्यूरेसी होती है। अगर हम बात करें बिल्कुल लेटेस्ट की, तो नोट करके लिख लेते हैं। तो लेटेस्ट जो हमारे पास इंस्ट्रूमेंट्स अभी इसके ऊपर बेस्ड जो बने हुए हैं, ये तो पुराने, जो पुराने टाइम में बने थे उनकी एक्यूरेसी है। आजकल जो हमारे इंस्ट्रूमेंट्स बन रहे हैं उनके अंदर एक्यूरेसी हमें 0.2 से लेके 0.1 एम एम तक, सॉरी 0.2 एम एम से लेके 1 एम एम पर किलोमीटर तक की एक्यूरेसी मिल जाती है। मतलब 0.2 एम एम का सिर्फ एरर आएगा अगर आप एक किलोमीटर में एक किलोमीटर की दूरी मेजर करते हो, लेकिन उनकी थोड़ी सी रेंज कम हो जाती है, ठीक है, उनमें थोड़ी सी रेंज कम हो जाती है, बस इतना डिफरेंस है। तो यहाँ पे लिख लेते हैं recent instruments Have a range of have a range of two to three kilometres, दो से तीन किलोमीटर की उनकी रेंज रहती है, with an accuracy of giving an accuracy of 0.2 mm to 1 mm per kilometre. Accuracy काफ़ी बेहतरीन आप इसमें अचीव कर लेते हो, लेकिन वही क्या बात है, रेंज थोड़ी सी कम हो जाती है, बट कोई बात नहीं, रेंज आपके लिए इतनी काफ़ी है, वर्किंग रेंज इतनी सही रहती है, कोई दिक्कत नहीं होती। विजिबल लाइट इंस्ट्रूमेंट्स, इनके बारे में रेंज, फ्रीक्वेंसी, एक्यूरेसी सब चीज़ें आपको याद रखनी है। इन्वेंशन किसने करी थी ये आपको याद करना पड़ेगा, तभी आपका काम बनेगा। तीसरी हमारे पास कौन सी है, इंफ्रारेड रेज के ऊपर जो बेस्ड इंस्ट्रूमेंट्स होंगे। तीसरा क्या है हमारे पास, इंफ्रारेड इंस्ट्रूमेंट्स। इंफ्रारेड इंस्ट्रूमेंट्स, ये आप ऐसे याद रख सकते हो, मतलब समझ सकते हो। इंफ्रारेड आपका जैसे एमआई के जो मोबाइल्स होते हैं, उन लोग उन उन लोगों के मोबाइल में फीचर होता है कि वो एसी का रिमोट भी, एसी भी कंट्रोल कर सकते हैं, टीवी भी चला सकते हैं। उनके अंदर क्या होती है, इंफ्रारेड लगी होती है, इंफ्रारेड डिवाइस होता है उनके मोबाइल के अंदर, जिसकी वजह से वो क्या कर लेते हैं, वो AC mobile sorry AC, TV, इन सब चीज़ों को कंट्रोल कर लेते हैं। उनके अंदर रिमोट हो जाता है, रिमोट बन जाते हैं वो मोबाइल्स, इसलिए बन जाते हैं क्योंकि उनके अंदर क्या होती है, इंफ्रारेड बीम्स होती है। तो इंफ्रारेड बीम्स वो उनमें से निकलती है, ठीक है, मोबाइल में से या फिर आपके रिमोट में से निकलती हैं और आपके टीवी के कंट्रोल्स जो हैं वो टीवी को कंट्रोल कर लेती हैं। तो आपको नज़र तो नहीं आती कुछ भी, तो नज़र नहीं आती ये चीज़ें। नज़र कौन सी आएगी, सिर्फ जो विजिबल लाइट होगी, जैसे आपको लेज़र लाइट का ऑप्शन, लेज़र लाइट का मैंने आपको बताया था, ठीक है। लेज़र लाइट आपकी जो रहेगी या जो भी लाइट्स आप लोगों को नज़र आती हैं घर के अंदर या कहीं पे भी आसपास जो देखते हो, जो देख सकते हो, दिखती हैं, जो एमिट हो, होने के बाद लाइट रेज ट्रेवल करती हुई नज़र आती हैं, वो आपको कैसी कैसी होती हैं, वो विजिबल लाइट रेज होती हैं, ठीक है। इंफ्रारेड की बात करते हैं तो इसके ऊपर जो बेस्ड होते हैं इंस्ट्रूमेंट, और इसके ऊपर हमने जीओडी मीटर, इसका वो नहीं लिखा ना, है एग्जांपल लिख लेते हैं। विजिबल लाइट के ऊपर जो एग्जांपल हमारा यहाँ पे, इसके ऊपर जो बेस्ड डिवाइस होता है वो होता है जीओडी मीटर, इंपॉर्टेंट है ये। जीओडी मीटर हमारा कौन सी लाइट रेज के ऊपर बेस्ड इंस्ट्रूमेंट होता है वो पूछ लेता है। तो हमारे पास थर्ड है इंफ्रारेड इंस्ट्रूमेंट्स। इंफ्रारेड के ऊपर बेस्ड हमारे पास जो इंस्ट्रूमेंट होता है वो होता है डिस्टोमैट्स।
डिस्टोमैट्स। आपको जीओडी मीटर दिखा देता हूं तब तक। ये देखिए जीओडी मीटर आपका ऐसा नजर आता है जो कि हमारे पास विजिबल लाइट रेज के ऊपर बेस्ड होता है। ये हमारे पास जीओडी मीटर जो है वो इंस्ट्रूमेंट है, पढ़ेंगे इसको भी अभी, ठीक है। और डिस्टोमैट जो हमने अभी देखा वो होता है कुछ इस तरीके का, ये हमारे पास डिस्टोमैट है, ठीक है। डिस्टोमैट का मतलब आपका ये इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि कौन सी रेज का इस्तेमाल करता है, इंफ्रारेड रेज का इस्तेमाल करता है। मतलब ये लाइट रेज एमिट करेगा यहाँ से और इंफ्रारेड लाइट रेज होती हैं, रिफ्लेक्ट होके वापस आती हैं और उसके थ्रू हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे सारी डिस्टेंस मेजरमेंट जो है वो करते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पे इंफ्रारेड इंस्ट्रूमेंट्स की प्रॉपर्टीज के बारे में। इसकी प्रॉपर्टीज क्या क्या होती हैं भाई? इसकी प्रॉपर्टीज होती हैं कि इसकी वेवलेंथ जो है वो कितनी होती है, it uses carrier wave of, uses carrier wave of wavelength that is lambda की वैल्यू कितनी होती है, 0.9 माइक्रोमीटर। इंपॉर्टेंट वैल्यू आपके लिए कि भाई कितनी वेवलेंथ की कैरियर वेव इस्तेमाल करता है डिस्टोमैट, तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये 0.9 माइक्रोमीटर की वेवलेंथ जो है इस्तेमाल करता है, कैरियर वेव इस्तेमाल करता है इंफ्रारेड इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। और दूसरे एंड पे आपका क्या होता है, मिरर प्लेस्ड होता है, दूसरे एंड पे आपका शीशा लगा होता है जो कि रिफ्लेक्ट करता है इसको और वापस रिसीव कर लिया जाता है। लिख लेते हैं इसके अंदर भी, mirror is placed on the other end, दूसरे एंड पे आप शीशा लगाते हो जो कि रिफ्लेक्ट करती है इसको और वापस करती है। Suitable for small distances, suitable for small distances, ज्यादा लंबी दूरी के लिए नहीं है ये। जैसे इसको आप ऐसे समझ लो ना, इंफ्रारेड आपके मतलब टीवी का रिमोट भी बहुत दूर ले जाओगे तो काम नहीं करता। सूटेबल फॉर स्मॉल डिस्टेंसेस, छोटे मोटे डिस्टेंसेस। अगर आपको याद हो तो पुराने मोबाइल्स में सभी में आता था लगभग इंफ्रारेड, जैसे ब्लूटूथ आता है वैसे आपका पहले इंफ्रारेड से भी ट्रांसफर की जाती थी फाइल्स। बिल्कुल मोबाइल जो चिपका के रखने पड़ते थे, बिल्कुल साथ साथ रखते थे, तब जाके इंफ्रारेड से जो है आपका डेटा ट्रांसफर होता था। तो इसलिए जनरली बहुत दूर के, अगर मुझे बहुत दूर का डिस्टेंस अगर मेजर करना है, बड़े डिस्टेंसेस मेजर करने हैं, तो उसके लिए ये सूटेबल नहीं है। छोटे मोटे डिस्टेंसेस मेजर मैं कर सकता हूँ, ठीक है। रेंज जो रहती है इसकी वो क्या रहेगी, वो तो मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे समझा रहा हूँ, जो रिमोट वगैरह का एग्जाम्पल है। इनकी इतनी कम रेंज नहीं होती, इनकी तो उनसे थोड़ी सी ज़्यादा रेंज होती है, ठीक है। मतलब two to five kilometres range होती है इसकी, ठीक है। वो आपका छोटे लेवल पे हम लोग बात करते हैं, जो टीवी के रिमोट हो गए, एसी का रिमोट हो गया, इन सब की बातें करते हैं।
नोकिया 1100 में। अरे मतलब अभी से कुछ टाइम पहले के जो आपके डिवाइसेस होते थे, उनमें भी आपके इंफ्रारेड ब्लूटूथ के साथ साथ इंफ्रारेड भी होता था तो आप लोग क्या करते थे, उनको चिपका के बिल्कुल कनेक्ट नहीं करते थे मतलब केबल वेबल से कनेक्ट नहीं करते थे, वो जस्ट आप साथ में रखते थे, जैसे ब्लूटूथ के लिए आपको रखना होता है, पास में सेंड हो जाती है फाइल्स, वैसे ही इंफ्रारेड भी आता था पहले, बट वो फीचर फिर आपका ऑब्सोलीट हो गया। एक्यूरेसी इसकी कितनी होगी भाई? एक्यूरेसी होती है प्लस माइनस दस दस M M irrespective of distance measurement, distance measured. मतलब अगर मैं यहाँ पे इंफ्रारेड का इस्तेमाल करके इंस्ट्रूमेंट्स बनाता हूँ और उनसे डिस्टेंस मेजर करता हूँ तो एक्यूरेसी मुझे कितनी मिलेगी? प्लस माइनस दस एम एम की हमें एक्यूरेसी मिलती है। कोई भी कितना भी डिस्टेंस मेजर कर लो, मतलब एक किलोमीटर करोगे तब भी आपको इतनी एक्यूरेसी मिलेगी, दो किलोमीटर करोगे तब भी इतनी एक्यूरेसी मिलेगी, तीन किलोमीटर का डिस्टेंस मेजर करोगे तो तब भी आपको इतनी ही एक्यूरेसी मिलेगी। जैसे पिछले में हमें क्या मिल रहा था, पिछले वाले जो डिवाइसेस थे उनके अंदर हम पर किलोमीटर की वैल्यूज लिख रहे थे, यहाँ पे ये पर किलोमीटर के ऊपर बेस्ड नहीं है। ये आपका कैसा होगा, ये आपका irrespective of the distance measurement है। इतना ही एरर आएगा आपका, चाहे कितना भी डिस्टेंस मेजरमेंट कर लो, कम कर लो या ज्यादा कर लो। मतलब इसकी रेंज में जो आप, आप मेजरमेंट करोगे तो इसकी रेंज में जब आप मेजरमेंट करते हो तो आपको एक्यूरेसी जो मिलती है वो इतनी ही मिलती है। और आपके लिए वैल्यूज जो हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम अमृत है आपके लिए। ये रेंज हो गई आपके लिए, सभी आपके इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर रेंज हो गई, एक्यूरेसी हो गई, और इनकी जो प्रॉपर्टीज हैं, जो आपका एक इंस्ट्रूमेंट इनका एग्जाम्पल है। ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं डिफरेंट ईडीएम्स की। डिफरेंट डिफरेंट edm, ये हमने क्या किया कि हमारे पास जो तीन रेज हैं, मतलब जिनका इस्तेमाल करके हमारा edm जो है वो काम करता है, उसी के बेसिस पे हम लोगों ने यहाँ पे उन रेज के बारे में उनकी प्रॉपर्टीज को समझा है। अब हम बात करेंगे कि हमारे पास जो अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट, जो तीन तरह के इंस्ट्रूमेंट्स हम पढ़ेंगे यहाँ पे। ठीक है, टाइप्स ऑफ ईडीएम्स। ठीक है, ईडीएम्स इंस्ट्रूमेंट यूज्ड। तो edm के ऊपर बेस्ड जो इंस्ट्रूमेंट हम लोग इस्तेमाल करते हैं, सबसे पहले अभी तो तीन तो आप लोगों को वैसे मैंने आपको समझा दी, तो यही तीन हमें पढ़ने हैं। सबसे पहला है हमारा कौन सा, टेल्यूरोमीटर। दूसरा कौन सा है हमारे पास, जीओडीमीटर।
जीओडीमीटर और तीसरा हम लोग पढ़ेंगे डिस्टोमैट्स। डिस्टोमैट्स ये तीन इंस्ट्रूमेंट्स हम लोग पढ़ने वाले हैं edm के अंदर। इन तीनों से आपसे क्वेश्चंस जो है पूछ सकता है। यही तीन जो है मेजरली आपके इस्तेमाल किए जाते हैं। इनके अलावा भी बहुत सारे 50 से भी ज़्यादा इंस्ट्रूमेंट्स आपके प्रेजेंट हैं जो कि edm के ऊपर बेस्ड होते हैं, इसी प्रिंसिपल पे बेस्ड हैं, सब कुछ सेम काम करेगा। मॉडल अलग अलग हो जाते हैं इन्हीं के अंदर भी। तो हम लोग यहाँ पे बिल्कुल बेसिक इनके मॉडल्स जो है वो स्टडी करेंगे और कोशिश करेंगे कि जितने आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं वो सारे के सारे कवर हो जाएं इन्हीं में से। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग टेलुरोमीटर की। तो टेलुरोमीटर आप लोगों को जैसे यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इस तरीके का कुछ डिवाइस होता है। इसके अंदर रेडियो वेव्स किसके ऊपर बेस्ड होता है? ये रेडियो वेव्स पे बेस्ड होता है, रेडियो वेव्स का इस्तेमाल करता है। यहाँ से आपकी लाइट रेज जो है, यहाँ से आपका हम्म इसके अंदर यहाँ से आपकी क्या करी जाती है, लाइट रेज एमिट करी जाती है। मतलब ये हमें क्या करना पड़ता है, दोनों एंड्स पे इंस्ट्रूमेंट प्लेस करना पड़ता है। मतलब अगर मुझे यहाँ पे कहीं पे डिस्टेंस मेजरमेंट करनी है तो जहाँ पे डिस्टेंस मेजर कर रहा हूँ वहां पे और दूसरी जगह पे भी हमें क्या करना पड़ता है, ये दो जगह पे दो इंस्ट्रूमेंट्स को इंस्टॉल करना पड़ता है हमें, तब जाके हमारा डिस्टेंस जो है वो मेजरमेंट कर पाते हैं हम। तो इसके अंदर यहाँ से लाइट रेज एमिट करी जाती है, यहाँ पे आपकी रिसीवर और आपका बेसिकली आप कह सकते हो कि दूसरा स्लेव वो बोला जाता है इसको बेसिकली स्लेव यूनिट, और एक होती है आपकी मास्टर यूनिट। मतलब आपको भी समझाऊंगा मैं कैसे होता है। आपको ये इंस्ट्रूमेंट दिखाना था, इंस्ट्रूमेंट हम लोगों ने देख लिया। इसी के अंदर मोबाइल, वो मतलब मोबाइल तो नहीं है खैर, टेलीफोन लगा होता है, आप कांटेक्ट कर सकते हो। मान लो अगर दूर दूर आपके पॉइंट्स हैं तो आप यहाँ पे जो एक इंसान खड़ा है यहाँ पे दूसरे इंस्ट्रूमेंट के साथ में खड़े हुए इंसान के साथ बात भी कर सकता है। इसकी प्रॉपर्टीज लिख लेते हैं अब साथ साथ और फिर समझते चलते हैं कि कैसे काम करता है ये। टेलुरोमीटर के लिए हम पढ़ लेते हैं कि टेलुरोमीटर डिवाइस की क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, किसके ऊपर बेस्ड होता है ये तो हम पहले भी देख चुके हैं। ठीक है, बेस्ड किसके ऊपर होता है, based on the radio waves, based on radio waves, radio waves, radio waves के ऊपर बेस्ड है, इसलिए रेंज बहुत ज्यादा है। रेंज बहुत ज्यादा है तो इसलिए हमने क्या किया, इसके अंदर टेलीफोन दिया हुआ है ताकि दूसरे एंड पे हम इसको बात कर, मतलब दूसरे एंड पे अगर मुझे डिस्टेंस मेजर करना है और बहुत दूर है पॉइंट हमारा, तो हम मेजरमेंट कर सकते हैं। अब इसके अंदर मैं आपको बताता हूं कि इसके अंदर क्या होता है। बेसिकली 12 वोल्ट और 24 वोल्ट की जो बैटरीज हैं वो लगाई जाती हैं। दो वेरिएंट्स होते हैं, मतलब एक तो 12 वोल्ट की बैटरी लग सकती है या फिर 24 वोल्ट की बैटरी हमारी लग सकती है। दिन और रात, डे और नाइट, दोनों में इसको इस्तेमाल किया जा सकता है इंस्ट्रूमेंट को। ठीक है, बाकी जैसे आगे आगे हम दूसरे इंस्ट्रूमेंट पढ़ेंगे, जीओडी मीटर वगैरह जो है वो रात के समय उतना बेहतर परफॉर्म नहीं कर सकते, रात को यूज नहीं करे जा सकते। अभी खैर उनके एडवांस मॉडल्स आ चुके हैं, वो हम कर सकते हैं, लेकिन पहले के बेसिक जो मॉडल्स होते हैं हमारे, उनको अगर मैं कंपेयर करूं तो वहां पे हम रिस्ट्रिक्ट हो जाते हैं रात के समय रीडिंग्स लेने के लिए। लेकिन टेलुरोमीटर के अंदर हम लोग दिन में रात में कभी भी मेजरमेंट कर सकते हैं।
मान लो एक पॉइंट ए है, ये दूसरा पॉइंट था हमारे पास बी, यहाँ से लेके यहाँ तक का हमें इंस्ट्रूमेंट के थ्रू क्या करना था, डिस्टेंस कैलकुलेट करना था। तो एक यूनिट ये है हमारे पास, सपोज ये हमारा पॉइंट है इनिशियल एक पॉइंट है ए, तो ये हमारी मान लो हमने कह दिया इसको मास्टर यूनिट, मास्टर यूनिट। इन दोनों पॉइंट्स पर ही क्या होगा, टेलीरोमीटर को रखा जाएगा और डिस्टेंस मेजरमेंट किया जाएगा। यहाँ से लाइट रेज एमिट करता हूं मैं और ये वापस आती है और यहाँ पे रिसीव होती है। तो यहाँ पे जो पॉइंट नंबर ए है हमारा, जहां से मैं शुरुआत कर रहा हूं बेसिकली, ये यूनिट हमारी क्या होगी, मास्टर यूनिट कहलाएगी। और जो दूसरे पॉइंट पे हमारे पास इंस्ट्रूमेंट रखा है इसको हम क्या कहते हैं, रिमोट यूनिट, रिमोट या फिर स्लेव यूनिट, ठीक है, रिमोट या फिर स्लेव यूनिट। स्लेव का मतलब होता है गुलाम बेसिकली, ऐसे गुलाम नहीं है यहाँ पे, मतलब आप गुलाम मत समझिए इसको, ये समझ लो कि भाई ये इसी का ही सब यूनिट है। ये मास्टर यूनिट हो गई, ये आपकी सब यूनिट होगी या फिर रिमोट यूनिट बोलते हैं। इनको रिप्लेस किया जा सकता है, मतलब एक दूसरे को ये कर सकते हैं कि भाई ये वाली मास्टर यूनिट बन सकती है और ये वाली आपकी रिमोट यूनिट बन सकती है। जस्ट नेमिंग दी है हमने यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया जाता है यार, बेसिकली दोनों की पोजीशन जो हम स्विच कर सकते हैं और दोनों को ही हम क्या कर सकते हैं, एक दूसरे के इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हैं। दो ऑपरेटर का इस्तेमाल किया जाएगा इसके अंदर, मतलब एक इंसान यहाँ पे खड़ा होगा रीडिंग्स ले रहा होगा, दूसरा इंसान यहाँ पे खड़ा होगा यहाँ पे रीडिंग्स ले रहा होगा। दोनों के दोनों स्किल्ड वर्कर्स होने चाहिए, बहुत मंझे हुए आपके वर्कर्स जो है वो होने चाहिए ताकि एरर आपका बिल्कुल ना आए, रीडिंग लेनी बिल्कुल अच्छे से आती हो उनको, कोई भी प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पे टेलीफोन लगा होता है, आपस में बातचीत कर सकते हैं ये, ठीक है, आपस में बातचीत कर सकते हैं। अगर पॉइंट्स आपके बहुत दूर हैं तो यहाँ पे टेलीफोन लगा होगा, मतलब टेलीफोन का मतलब कम्युनिकेशन यूनिट लगी होती है जिसके थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, आपस में कम्युनिकेट कर सकते हैं, जो भी इंफॉर्मेशन एक दूसरे को बतानी हो। क्योंकि लंबी रेंज के डिवाइसेस होते हैं, तो लंबी रेंज के डिवाइसेस हैं तो आपकी कम्युनिकेशन का गैप हो सकता है अगर बहुत दूर अगर पॉइंट्स होंगे तो। तो कम्युनिकेशन के लिए आपको यहाँ पे दोनों ऑपरेटर्स के पास में क्या होंगे, कम्युनिकेशन यूनिट्स होती हैं। तो कुछ इस तरीके का आपका ये इंस्ट्रूमेंट है, ऐसे काम किया जाता है। और अब बात कर लेते हैं इसकी प्रॉपर्टीज की। अब लिख लेते हैं एक एक करके सारी चीज़ें। इसका प्रैक्टिकल नहीं देखा कॉलेज में, ये महंगे होते हैं भाई ये, इनका इनका प्रैक्टिकल ये हर एक कॉलेज में नहीं दिखेंगे आपको, काफ़ी महंगे डिवाइसेस होते हैं ये, तो हर एक कॉलेज में नहीं होते, अफोर्ड नहीं कर सकते, लाखों में आते हैं ये, ठीक है। ये महंगे डिवाइसेस हैं तो इसलिए आप लोगों ने नहीं देखे। तो चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं इसके बारे में पहले कि इन्वेंटेड बाय, किसने इन्वेंट किया था, invented by doctor T L Wadley, doctor T L Wadley of South African, of South African National Institute, National Institute for Telecommunication, for telecommunication research. ये हमारे डॉक्टर वैडली जी थे जिन्होंने इसको इन्वेंट किया था। इसके बाद इसके अंदर देख लेते हैं कि ये क्या करती है, लाइट वेट बैटरीज का इस्तेमाल करती है, इसलिए हल्की भी होते हैं ये। यूज लाइट वेट 12 वोल्ट और 24 वोल्ट बैटरी। तो क्या दिक्कत है, हम इंजीनियर लोग भी तो करोड़ों में से एक हैं। हम तो एक हैं, लेकिन कॉलेज हमारे बहुत है ना, तो कॉलेज वाले नहीं करते भाई पैसे खर्च, क्या करें, सस्ते सस्ते इंस्ट्रूमेंट्स आप लोगों को कर, दिखा देते हैं और काम करवा देते हैं। चलिए, और ये लाइट वेट की बैटरीज का इस्तेमाल कर, करती है, इसलिए क्या है, पोर्टेबल है हमारे लिए, बहुत आसान है इसको एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाना, पोर्टेबल है, बहुत आसान है काम करना इसके साथ। और हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे टू यूनिट्स का इस्तेमाल हम लोग करते हैं, ठीक है। Two units are required, two units are required, that is दो यूनिट का मतलब दो हमें इंस्ट्रूमेंट की जरूरत पड़ती है कम से कम, that is master unit and remote और स्लेव यूनिट, ठीक है। मास्टर यूनिट या फिर रिमोट या फिर स्लेव यूनिट, ये दो यूनिट्स होती हैं हमारी जिसको हम यूज करते हैं, और दोनों की पोजीशंस क्या कर सकते हैं, आपस में इंटरचेंज कर सकते हैं। सर आरसीसी का यूथ सॉल्यूशन भी करा दो, स्ट्रक्चर का भी। स्ट्रक्चर का तो किया हुआ है हिमांशु नेगी हमने, स्ट्रक्चर तो किया है हिमांशु, तो आप देख सकते हो यूथ पब्लिकेशन की सीरीज जाके देख लेना, प्लेलिस्ट में मिल जाएगी आपको यूथ पब्लिकेशन सीरीज के नाम से, वहां पे आपको मिल जाएगा। स्ट्रक्चर हमने किया हुआ है और आरसीसी भी हम करेंगे, ठीक है, और वो वहां पे आप चेक कर सकते हो, हमने किए हुए हैं ये सब्जेक्ट्स। आरसीसी भी आगे करेंगे, धीरे धीरे सॉल्व करेंगे। हाँ भाई, तो हम यहाँ पे थे, दो यूनिट्स का इस्तेमाल किया जाता है। Each unit can be switched, each unit can be switched, मतलब पोजीशंस हम क्या कर सकते हैं, इनकी स्विच कर सकते हैं, आपस में बदल सकते हैं। मास्टर यूनिट को स्लेव यूनिट या रिमोट यूनिट बना सकते हैं, रिमोट यूनिट को मास्टर यूनिट बना सकते हैं, ठीक है। और इसके अंदर two operators, two operators are needed, two operators are required, required. और वो भी कैसे होने चाहिए, स्किल्ड, स्किल्ड ऑपरेटर्स होने चाहिए हमारे पास, ठीक है। और बोथ कैन कम्युनिकेट, हाँ ये भी लिख लेते हैं, both can communicate, communicate with telephone Telephone connected on instrument, instrument के ऊपर कनेक्टेड टेलीफोन के द्वारा दोनों आपस में बात भी कर सकते हैं। ये चीज क्लियर? तो I hope टेलीरोमीटर के बारे में थोड़ी बहुत जो दिक्कत परेशानियाँ थी थोड़ा बहुत समझने में आसान हुई होंगी। इतनी काफी है, आपको बहुत ज्यादा डेप्थ में नहीं जाना, बहुत ज्यादा डेप्थ में नहीं घुसना हमें कि भाई क्या क्या चीज है, इसके अंदर कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट्स लगे होते हैं, क्या होता है क्या नहीं होता। इतना काफी आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नया टॉपिक है तो आपकी इतनी डेप्थ तक ही चीजें पूछी जा रही हैं, वो हमने समझ लिया यहाँ पे। तो टेलीरोमीटर डिवाइस के बारे में हमने यहाँ पे देखा। अब दूसरा है हमारा डिवाइस कौन सा, जीओडी मीटर। दूसरे डिवाइस के बारे में पढ़ते हैं, वो है हमारा जीओडी मीटर। इस तरीके का डिवाइस तो आप लोगों ने शायद देखा भी हो, जीओडी मीटर तो देखा होगा। जीओडी मीटर आपका क्या होता है, ये एक तरह का आपको जो देख रहे हो तो ये theodolite जैसा ही है, जैसे इलेक्ट्रॉनिक theodolite होता है आपका, उसी के जैसा है लगभग। लेकिन यहाँ पे ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉनिक theodolite, इलेक्ट्रॉनिक जो आपका theodolite होता है उसी के जैसा है। टोटल स्टेशन जब देखोगे तो टोटल स्टेशन भी आपका क्या है, edm ही है, वो भी क्या है, edm का ही एक टाइप है, edm का ही इंस्ट्रूमेंट है जो आपका टोटल स्टेशन होता है। तो यहाँ पर हमारा क्या होता है, ये जीओडी मीटर होता है। जीओडी मीटर किसका इस्तेमाल करता है हमारा, कौन सी लाइट रेज का इस्तेमाल करता है भाई बताइए। जीओडी मीटर कौन सी लाइट रेज पर बेस्ड है, मैंने कौन से लाइट रेज में एग्जांपल बताया था, जल्दी बताओ अब, बताओ बताओ जल्दी से, आप लोग कमेंट करके बताओ कौन सी लाइट रेज का इस्तेमाल करता है। ऊपर तीन लाइट रेज डिस्कस करी थी, वहां पे एग्जांपल लिखवाया था, साथ साथ आप लोग बताओ अब इसके अंदर कि अब कौन सी लाइट रेज का एग्जाम्पल मैंने जीओडी मीटर में बताया था। अब यहाँ पे इसके अंदर लिख लेते हैं, ये होता है first generation electro optical device, electro x-ray. अरे नहीं, एक्सरे तो कोई भी नहीं यूज करता यार हमारे में। एक्सरे तो मैंने बोला था कि हार्मफुल रेज होती है, इसलिए हमारे इंस्ट्रूमेंट्स में इस्तेमाल नहीं करी जाती। चलिए बता देते हैं, आप लोग याद करो और बताओ मेरे को जब तक मैं नहीं लिख रहा अभी। ये डेवलप किया था डॉक्टर बर्गस्ट्रैंड ने, स्वीडन के जो थे, 1950 में।
Developed by doctor Bergstrand of Sweden in 1950. 1950 में डॉक्टर बर्गस्ट्रैंड ने इन्वेंट किया था और uses light waves, light waves का इस्तेमाल करता है ये। याद भी नहीं आया था। देखो लाइट वेव्स का मतलब मैंने देखो यहाँ पे कहाँ पे एग्जांपल दिखाया था इसका, ये देखिए, ये विजिबल लाइट वेव्स जब हमने बात करी थी तो यहाँ पे जीओडी मीटर का एग्जांपल लिखवाया था कि नहीं लिखवाया था? तो याद करो भाई अब साथ साथ ये चीजें, ये डेटा आपको याद रखना पड़ेगा बिल्कुल। तो जीओडी मीटर हमारी क्या करता है, लाइट वेव्स का इस्तेमाल करता है जो जनरली विजिबल रेंज में होती हैं। इसके अंदर एक रिसीवर होता है, एक आपका ट्रांसमीटर होता है। हम्म ठीक है, instrument has, instrument has receiver and transmitter. हाँ बिल्कुल, बहुत बढ़िया, visible light rays, very good Prakash. तो इसी इंस्ट्रूमेंट के अंदर क्या होता है, ट्रांसमीटर भी होता है जो कि लाइट को ट्रांसमिट करता है, और इसी इंस्ट्रूमेंट में क्या होता है, रिसीवर भी होता है जो उसको रिसीव करता है। ठीक है, रिसीवर और ट्रांसमीटर दोनों हमारे इसी इंस्ट्रूमेंट में फिट रहते हैं और वही क्या करते हैं, लाइट रेज को एमिट भी करते हैं और रिसीव भी करते हैं। क्लियर। और बैटरी इसके अंदर कितनी होती है, ट्वेल्व वोल्ट की ट्वेल्व वोल्ट्स की बैटरी होती है, बारह वोल्ट की बैटरी इसके अंदर इस्तेमाल करी जाती है। ठीक है, और इसके अंदर अगर हम बात करें तो लाइट बीम जो है वो डायरेक्ट करी जाती है रिफ्लेक्टर पर, जो कि दूसरे एंड पर प्लेस्ड होता है, जो कि क्या करता है, रिफ्लेक्ट करता है और वापस आपके इंस्ट्रूमेंट के पास आती है और वो रिसीव कर लेता है, रिफ्लेक्टर रिफ्लेक्ट बैक करता है वापस ट्रांसमीटर के पास, और वहां पे आपका रिसीवर लगा हुआ है जो कि क्या कर लेता है, रिसीव कर लेता है। जैसे हम लोग यहाँ पे एक प्रिज्म का भी इस्तेमाल करते हैं कि भाई यहाँ पे आपका इंस्ट्रूमेंट रखा हुआ है, दूसरे एंड पे यहाँ पे कोई एक प्रिज्म रखा हुआ है यहाँ पे इस तरीके का, तो यहाँ से आपकी लाइट रिफ्लेक्ट बैक होके वापस आती है और यहाँ पे रिसीव हो कर ली जाती है। तो इसमें कर लेते हैं light beam is directed, light beam is directed on the reflector at the other end, other end of line which is measured. ठीक है, other of, of end of the line और reflector reflect backs, reflects back the, reflects back to the transmitter.
and receiver receives it. Receiver इसको रिसीव कर लेता है। मतलब सिंपल सा काम है, जैसे आपको मैंने बताया यार कि लेजर लाइट आप लोग जैसे छोड़ते हो ना, जिस तरीके की लेजर लाइट आपने क्या किया, यहाँ से आपने क्या किया, बटन दबाया, <clears throat> एमिट हो गई, सामने रिफ्लेक्टर शीशा लगा हुआ था, रिफ्लेक्ट होके वापस आपके पास आई, आपके पास आ गई, मान लो आपने वापस दोबारा आपकी पीछे दीवार पे आपको दोबारा से लेजर जो है वो नजर आ गई, लेजर लाइट जो नजर आ रही है, तो वही आपका क्या हो गया, रिफ्लेक्टर का मतलब आपका जो शीशा है वो रिफ्लेक्टर हो गया, ट्रांसमीटर जो आपने यहाँ पे बटन दबा के ट्रांसमिट की है, रिसीवर, रिसीवर के नाम पे आपके पास दीवार है। लेकिन इस इंस्ट्रूमेंट में क्या होते हैं, आपके डिवाइसेस लगे होते हैं जो कि इनकी प्रॉपर्टीज को भी नोट डाउन कर लेते हैं। मतलब रिफ्लेक्टर जो होगा आपका वो एक प्रिज्म टाइप होता है, और ट्रांसमीटर जहाँ से ये लाइट रेज ट्रांसमिट करे जाएंगे, और रिसीवर जो होता है बेसिकली वो क्या करता है, इसकी प्रॉपर्टीज को बताता है। मतलब जब हमारे पास लाइट रे वापस आती है तो यहाँ पे रिसीव कर ली जाती है, और यहाँ पे बताया जाता है कि इसकी ट्रांसमिट करी गई थी उस टाइम पे क्या फेज, किस फेज में हमने ट्रांसमिट किया था, जब आपकी वापस आई है तो अब ये किस फेज में हमारे पास लाइट वापस आई है। मतलब फेज डिफरेंसेस के हेल्प से हमें बता सकता है कि कितना डिस्टेंस मेजर किया गया होगा अगर इतना फेज डिफरेंस ट्रांसमिटेड और रिसीव्ड लाइट के अंदर हमें नजर आ रहा है तो। चलिए नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट हमारे पास डिस्टोमैट। इनके पास, इनके लिए आपके लिए ना यार, मतलब ये एक एक छोटे छोटे पॉइंट्स जो है यही काफी है आपके लिए, जो थोड़ा बहुत आपको इनके बारे में पता होना चाहिए, बस इतना ही काफी है, इतना भी नहीं पता होता हमें, ठीक है। अगर आप क्वेश्चंस उठा के देखोगे यूपी ट्रिपल एस सी में भी जो आपसे पूछे हुए हैं तो वो इन्हीं छोटे छोटे क्वेश्चंस, इन्हीं छोटे छोटे बेसिकली इनके ऊपर हैं, चीजों के ऊपर हैं जो हमने अभी डिस्कस की है। डिस्टोमैट आपका ये इंस्ट्रूमेंट होता है और सबसे लेटेस्ट है ये आपका, ये क्या है, latest in the EDM. Laser light कितनी दूर तक जा सकता है वो आपका डिपेंड करता है भैया, आपका लेजर लाइट तो बहुत दूर तक जाता है, आप अंधेरे में करके देखना उसको कभी। चलिए डिस्टोमैट्स की अगर बात करें तो ये सबसे लेटेस्ट हमारे पास डिवाइसेस हैं, ठीक है। डिस्टोमैट्स हमारे पास क्या है, लेटेस्ट edm के डिवाइसेस होते हैं, सबसे बेहतरीन डिवाइसेस यही है, बेहतरीन का मतलब सबसे लेटेस्ट आप कह सकते हो, ठीक है। और यूसेज इसकी क्या रहेगी, सिमिलर रहती है जैसे टेलीरोमीटर को इस्तेमाल किया था ना, एक एंड पे हमने मतलब यहाँ पे एक टेलीरोमीटर रखा था, यहाँ पे दूसरा टेलीरोमीटर रखा था, ये मास्टर यूनिट थी, ये रिमोट यूनिट थी, यहाँ से आया इसने, इसी ने इस, इसको रिफ्लेक्ट बैक किया और वापस यहाँ पे इसने रिसीव कर लिया, ठीक है। यही एक दूसरे का काम उल्टा भी कर सकते हैं कि भाई ये रिफ्लेक्ट करे और ये, ये ट्रांसमिट करे और ये वापस इसको रिफ्लेक्ट बैक करे, सेम काम। तो यहाँ पे डिस्टोमैट भी है, इनकी वर्किंग भी आपकी टेलीरोमीटर की जैसे ही है, मतलब दो इंस्ट्रूमेंट यूज करे जाएंगे, एक पॉइंट पे यहाँ पे रख दिया डिस्टोमैट, दूसरे पॉइंट पे यहाँ रख दिया डिस्टोमैट, ठीक है। तो दोनों में ही हम लोग इसी तरीके से काम करते हैं जैसे टेलीरोमीटर ने इस्तेमाल, टेलीरोमीटर का इस्तेमाल हमने किया था।
कम्युनिकेशन सिस्टम होता है, इसके अंदर भी हम लोग बात कर सकते हैं एक दूसरे से। तो जस्ट डिफरेंस किस चीज का है कि जो लाइट रेज इस्तेमाल करते हैं ये, वो कौन सी इस्तेमाल करते हैं बताइए। डिस्टोमैट हमारे कौन से लाइट रेज इस्तेमाल करते हैं बताओ। मैंने आप लोगों को लिखवाया था, अभी बताया था कि डिस्टोमैट्स कौन सी लाइट रेज पर बेस्ड इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। कमेंट करके बताइए, तब तक मैं आगे प्रॉपर्टीज बताता हूं। ठीक है, it is usage is similar to, usage is similar to tellurometer. Tellurometer के जैसे ही इसकी यूसेज होती है, सिमिलर होती है। ठीक है, मतलब दो instruments are used at both the ends, two instruments are used at both the ends. Infrared, बिल्कुल बहुत बढ़िया भाई Prakash, very good. Saurabh, visible light पे तो अभी किया ना यार हमने, जीओडी मीटर देखा ना, ये देखा था, रेडियो वेव्स पे बेस्ड टेलीरोमीटर था। ये देखो इंफ्रारेड में मैंने आपको क्या लिखवाया था, यहाँ पे डिस्टोमेट का एग्जांपल लिखवाया था कि नहीं लिखवाया था? ये देखो इंफ्रारेड इंस्ट्रूमेंट के अंदर जब हमने देखा था तो यहाँ पे एग्जांपल क्या था, डिस्टोमेट। तो इंफ्रारेड यूज करता है ये। एग्जाम्पल भी मैंने बताया था आपको, कौन सा एग्जाम्पल बताया था, टीवी के रिमोट का एग्जाम्पल बताया था। मोबाइल जो बता रहा था मैं, तो वो क्या करते थे, इंफ्रारेड रेड का ही इस्तेमाल करते थे। ठीक है, और इसके अंदर भी क्या होगा, communication system is provided, communication system is provided. बहुत अच्छे भाई प्रकाश, वेरी गुड यार। और डिस्टेंस इसके अंदर क्या होता है, डिस्टेंस हमें कुछ करने, काम करने की जरूरत नहीं है, ये लेटेस्ट है सबसे, तो यहाँ पे डिस्टेंस क्या होगा, ऑटोमेटिकली यहाँ पे दिखा दिया जाता है। ये आपकी जो स्क्रीन है यहाँ पे आपका डिस्टेंस जो है, यहाँ पे बटन दबाया, सारी चीज कैलकुलेट करके अपने आप अपनी स्क्रीन के अंदर डिस्टेंस जो है क्या करेगा, डिस्प्ले कर देगा। तो distance automatically, distance is automatically displayed, automatically displayed on screen. ठीक है, और मैन्युफैक्चर किसने किया था, मैन्युफैक्चर किया था वाइल्ड हर हियरबर्ग्स ने, वाइल्ड हियरबर्ग। ठीक है, मैन्युफैक्चर्ड, इन्होंने मैन्युफैक्चर किया था इसको, और काफ़ी सारे वेरिएंट्स में इसको बेसिकली बनाया था। एग्जाम्पल के तौर पे एक हम यहाँ पे अगर देखें, हाँ इसकी लाइट रेज भी लिख लेते हैं पहले, कौन सी लाइट रेज पर बेस्ड होता है ये, इंफ्रारेड पे बेस्ड होता है ना, यूजेस इंफ्रारेड रेज।
और यहाँ पे बहुत सारे वेरिएंट्स में आता है और इसके अंदर अगर मैं बात करूँ किसी एक वेरिएंट की प्रॉपर्टी अगर मैं आप लोगों को बताऊँ, वेरी गुड नीतू, यही थी। तो अगर मैं बात करूँ वाइल्ड डिस्टोमैट की, wild Distomat Distomat D I thousand, D I thousand, अगर इस इस मॉडल की बात करूँ मैं तो इस मॉडल की जो प्रॉपर्टीज है हमारे पास कौन कौन सी प्रॉपर्टीज हो जाती हैं, इसकी जो बेसिकली इंस्ट्रूमेंट होता है स्मॉल होता है, ठीक है, और जो इसकी बेसिकली रेंज होगी, अगले पेज पे ही लिख लेते हैं इसको, इतनी कंजूसी नहीं करते। हम्म चलिए, इसी का एक वेरिएंट होगा आपका, एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं बात करूँ वाइल्ड डिस्टोमैट डी आई थाउजेंड, बहुत सारे वेरिएंट्स हमारे आते हैं इसके अंदर, डिस्टोमैट के अंदर। तो इसी के एक वेरिएंट की अगर मैं प्रॉपर्टीज की बात करूँ तो वाइल्ड डिस्टोमैट डी आई थाउजेंड की अगर प्रॉपर्टी बताऊँ तो स्मॉल होता है, साइज इसका काफी छोटा होता है। जो हमने यहाँ पे देखा ये यही वाला है, वाइल्ड डिस्टोमैट डी आई थाउजेंड ही है जो हम यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है। और इसकी जो रेंज होती है ना, जो रेंज रहेगी हमारी, वो रेंज कितनी रहती है, 500 metre with single prism, with single prism. अगर सिंगल प्रिज्म का इस्तेमाल किया गया इसके अंदर तो 500 मीटर तक मेजर कर सकता है, अदरवाइज अगर यहाँ पे तीन प्रिज्म इस्तेमाल किए गए हैं तो 800 मीटर रेंज हो जाती है, 800 मीटर विद। इसकी कंस्ट्रक्शन डिटेल से मैन्युफैक्चरिंग करते समय यूज किया गया ये विद थ्री प्रिज्म। और एक्यूरेसी की अगर मैं बात करूं तो एक्यूरेसी कितनी है इसकी, एक्यूरेसी जो मिलती है हमें फाइव एम एम, पाँच एम एम तो हमें मिलेगा ही मिलेगा एरर, प्लस माइनस पाँच पार्ट्स पर मिलियन, पाँच पार्ट्स पर मिलियन का मतलब पाँच एम एम पर किलोमीटर के बेसिस पे हमें यहाँ पे एरर मिलता है, ठीक है। एक्यूरेसी हमारी क्या होती है, पाँच एम एम प्लस माइनस पाँच पीपीएम। पीपीएम का मतलब होता है पार्ट्स पर मिलियन, या आपका मिलीमीटर पर किलोमीटर आप यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है भाई। मतलब एक किलोमीटर में आपको पाँच एम एम का एरर जो है वो नजर आता है। ये चीज क्लियर। इसके अलावा जो हमारे पास दूसरे वेरिएंट्स हैं, अदर वेरिएंट्स जो हैं वो कौन कौन से हैं, अदर वेरिएंट्स और मॉडल्स जो हैं हमारे पास वो कौन कौन से हैं इसके, उनके नाम लिख लेते हैं। D I five S, और है D I thousand three thousand sorry thousand तो हमने डिस्कस किया ही अभी। D I O R two three thousand two और टेक्योमैट टेकीमैट सॉरी टेकीमैट टी सी दो हज़ार। ये हमारे पास इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो कि इसके अदर वेरिएंट्स हैं मॉडल हैं बेसिकली जैसे मोबाइल्स के मॉडल आते हैं ना आप लोगों के, उसी तरीके से आपके यहाँ पे डिस्टोमैट के मॉडल्स हैं ये। अब बात कर लेते हैं हमारे इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में बात होगी। अब लास्ट जो हमारे पास टॉपिक बचता है, वो बचता है हमारे पास errors का, कि इंस्ट्रूमेंट जो ईडीएम्स हैं edm के अंदर जो errors होते हैं हमारे पास एरर कौन कौन से होते हैं? Errors इन edm ठीक है, जल्दी जल्दी करते हैं इसको डिस्कस। आमतौर पे हमारे पास तीन तरह के सिस्टमेटिक एरर पाए जाते हैं, जो कि होता है इंडेक्स या फिर जीरो एरर, स्केल एरर या फिर साइक्लिक और पीरियोडिक शॉर्ट पीरियोडिक एरर। ये तीन तरह के एरर होते हैं। आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन सा लेंथ के ऊपर बेस्ड होता है या लेंथ के ऊपर डिपेंडेंट है, कौन सा लेंथ के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है। तो वो सब चीज़ें हमें यहाँ पे एक एग्जाम में आपका आया भी हुआ है ये पेपर में क्वेश्चन कि in the EDM the error which is independent of the length measured is, तो आपका इंडिपेंडेंट कौन सा होगा? साइक्लिक जो होगा आपका एरर, ये ये एरर आपका लेंथ के ऊपर डिपेंड नहीं करता। ठीक है, तो चलिए इनको देख लेते हैं एक एक करके। तो एडिटिव कांस्टेंट या फिर करेक्शन फॉर जीरो और इंडेक्स एरर, सबसे पहला आपका एरर जो है ये इंडेक्स एरर जिसकी हम बात करें तो इसके अंदर क्या होगा कि ये all distances measured by particular EDM reflector combination are subjected to constant error, it is caused by three factors. मतलब सर सभी का इमेज दिखा दीजिए, सभी का इमेज अभी दिखाया तो था भाई, ये देखो डिस्टोमैट ये है आपका, ये जीओडी मीटर है और ये टेली, अच्छा मॉडल्स की, इन मॉडल्स की बात कर रहे हो, इन मॉडल्स की यार हर एक की पिक्चर मेरे पास अवेलेबल नहीं थी इसलिए मैंने नहीं दिखाया, अदरवाइज मैं जरूर दिखा देता आपको। सभी मॉडल्स की पिक्चर जो है वो अवेलेबल नहीं थी, इस वजह से नहीं दिखा पाया। बाकी आप मॉडल का नाम लिख के सर्च करके देख सकते हो, अगर आपको मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है। इसी की, इसी के जैसे होती हैं, लगभग थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है मॉडल के अंदर। ठीक है, जैसे मोबाइल या गाड़ी आप लेते हो तो मॉडल कम ज़्यादा होता है तो लगभग दिखने में वैसा ही लगता है, थोड़े बहुत चेंजेस रहते हैं। तो चलिए errors की जब हम बात करते हैं तो ये एरर एक तरह का एरर आपका क्या होता है, all distances measured by particular EDM. ठीक है, तो जब हम डिस्टेंसेस मेजर करते हैं तो कुछ कांस्टेंट errors हमारे आते हैं, ठीक है, जो कि किसकी वजह से होते हैं, इलेक्ट्रिकल डिलेज की वजह से, ज्योमेट्रिकल डिटोर्स, इसेंट्रिसिटी हो गई edm के अंदर, इलेक्ट्रिकल सिग्नल हमने एमिट किए उसके अंदर डिले हो गया, ठीक है differences between the electronic centers mechanical centers of the EDM differences between optical and mechanical centers of the reflector basically instrument की वजह से आपके जो errors आते हैं इंस्ट्रूमेंट के अंदर जो हमारे पास इलेक्ट्रिकल सिग्नल में डिले हो गया एसेंट्रिसिटी होगी edm में, इन सभी की वजह से जो एरर कॉन्स्टेंटली एक एरर मिलता है मुझे, उसको हम क्या बोलते हैं? इंडेक्स एरर बोलते हैं। हाँ हाँ टाइम हो गया, इसीलिए बोल रहा था, इसलिए जल्दी कर रहा हूँ मैं अभी। स्केल एरर आपका दूसरा होता है स्केल एरर ये आपका देखो भैया, आपकी किसकी वजह से आ गए errors आपके यहाँ पे? डिस्टेंसेस जो हम मेजर करते हैं edm के द्वारा, उन डिस्टेंसेज मेजरमेंट करने की वजह से कुछ errors आते हैं, जो कि किसकी वजह से? रिफ्लेक्टर की कॉम्बिनेशन हो गई edm के अंदर जो हमने इन पार्ट्स यूज किए हैं, उनकी वजह से कुछ एरर आते हैं, जो कि हमारे पास एक कॉन्स्टेंट रहते ही हैं कि कुछ ना कुछ तो हमारे पास रहेगी अरेंजमेंट जिसकी वजह से एरर आ रहे होंगे। इसेंट्रिसिटी हो गई, इलेक्ट्रिकल सिग्नल में डिले हो गया, ठीक है, डिफरेंस हो गया इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक सेंटर और मैकेनिकल सेंटर के बीच में, मतलब आपके मैकेनिकल इक्विपमेंट्स जो लगे थे उसके बीच में और जो इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट लगे थे उसके बीच में, कि भाई आपने यहाँ से सिग्नल भेजा लेकिन यहाँ पे इसने काम नहीं किया, या फिर इसने काम किया यहाँ पे आपका डेटा नहीं आया, इन दोनों के बीच में ये इस तरह के errors जो होते हैं इनकी वजह से जो एरर आता है उसको इंडेक्स एरर कह, कहते हैं। और जब भी डिस्टेंस मेजर करता हूँ तो ये एरर आते ही आते हैं, मतलब डिस्टेंस मेजरमेंट पे डिपेंडेंट होते हैं ये भी। स्केल एरर हमारे क्या होते हैं, ये भी हमारे क्या होते हैं, लेंथ ऑफ लाइन, कितनी लेंथ मैंने मेजर करी है लाइन की उसके ऊपर डिपेंडेंट रहता है स्केल एरर। ठीक है, ये डिपेंडेंट होता है आपका drift in the frequency of quartz crystal oscillator in the instrument, मतलब आपका फ्रीक्वेंसी का ड्रिफ्ट, ड्रिफ्ट का मतलब कितना चेंज आ रहा है बेसिकली, कि फ्रीक्वेंसी आप कितनी चेंज कर रहे हो आपके ऑसिलेटर के अंदर, क्रिस्टल ऑसिलेटर जो आप इस्तेमाल करते हो इंस्ट्रूमेंट के अंदर लाइट एमिट करने के लिए आप क्या करते हो, ऑसिलेटर्स का इस्तेमाल करते हो, उसके अंदर फ्रीक्वेंसी आप कितनी चेंज कम या ज्यादा करके एमिट कर रहे हो उसकी वजह से भी कुछ एरर आते हैं। तो error in the measured temperature या फिर किसकी वजह से आ सकते हैं ये एरर जो हम लोग टेम्परेचर मेजर करते हैं, प्रेशर, ह्यूमिडिटी, ये सब मेजर करते हैं, velocity which affect the velocity of propagation, मतलब आपकी यहाँ से लाइट एमिट करी तो आपने क्या किया, गलत टेम्परेचर मेजर कर लिया और प्रेशर मेजर कर लिया, जिसकी वजह से ये जो वेलोसिटी है लाइट की, लाइट रेज की ट्रेवल करने की, ये बदल जाएगी। टेम्परेचर की वजह से, प्रेशर की वजह से हमारी अफेक्ट हो जाएगी जो स्पीड से हमारी लाइट रेज ट्रेवल कर रही थी, उसकी वजह से भी क्या हो जाएगा, एरर आ जाएगा, जो कि स्केल एरर बोला जाता है। ठीक है, तो and non homogeneity of homogeneous of emission और reception pattern, pattern from emitting and receiving diodes, सही वही चीज है कि आपका डायोड्स जो है, जो एमिटिंग और रिसीविंग जो डायोड्स हैं उनकी नॉन होमोजेनिटी होगी, मतलब आपका एक लाइन में नहीं आ रहे, बिल्कुल एक तरह से बिल्कुल होमोजीनियस नहीं है, उनके अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस हैं जिसकी वजह से यहाँ पे फ्रीक्वेंसी के अंदर भी चेंज आएगा। और direct comparison the scale frequency can be checked by direct comparison against frequency testing apparatus and measurement over a base of known distance. मतलब स्केल की फ्रीक्वेंसी जो है वो मैं टेस्ट कर सकता हूँ फ्रीक्वेंसी टेस्टिंग अपरेटस के अंदर, ठीक है, उससे टेस्ट किया जा सकता है। बस बेसिकली आपको ज़्यादा खिचड़ी में नहीं पकना। स्केल एरर डिपेंड करता है लेंथ के ऊपर, इंडेक्स एरर डिपेंड करता है लेंथ के ऊपर, साइक्लिक एरर डिपेंड नहीं करता लेंथ के ऊपर, ठीक है। ये आ गया था हमारा इंडेक्स एरर, जो कि हमने इसके अंदर जो ज्योमेट्रिकल इंस्ट्रूमेंट्स इस्तेमाल किए हुए हैं उनकी वजह से, ठीक है, सिग्नल विग्नल की कमी की वजह से, और डिले हो गया था इसेंट्रिसिटी की वजह से, इन सब की वजह से, और भाई इलेक्ट्रॉनिक और मैकेनिकल सेंटर जो उनके आपस में काम ना करने की वजह से सही से। स्केल एरर हमने जितनी लंबाई मेजर करी है उसकी वजह से आएगा, या फ्रीक्वेंसी के बदलने की वजह से, ठीक है। और फ्रीक्वेंसी का बदलाव कैसे हो सकता है आपका, टेम्परेचर, प्रेशर, ह्यूमिडिटी, ये हमने गलत मेजर कर लिया, जिसकी वजह से वेलोसिटी भी गलत हमारी आ गई, जो चेंज हो गई बेसिकली, जो ट्रेवल करने की वेलोसिटी वो बदल गई। तीसरा है हमारे पास साइक्लिक एरर या फिर शॉर्ट पीरियड एरर। ये किस लिए आता है, ये non linearity of amplitude modulation, मतलब हमने क्या किया, एएम जो एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन हम लोग करते हैं वो हमने नॉन लीनियरली इंक्रीज या डिक्रीज किया है कैरियर वेव का और फेज मेजरमेंट, मतलब फेज की जो मेजरमेंट है हमने यहाँ पे क्या कर दी, गलत कर दी। जैसे जिसके थ्रू मैं डिस्टेंस बता रहा था कि भाई यहाँ से हमने जो वेव छोड़ी थी वो पहले पहले फेज में यहाँ से एमिट करी थी, और जब वापस आई है तो हमारे पास जो वेव वापस आई है, रिसीव करी है, तो वो आपकी थर्ड फेज में प्रेजेंट है, तो तीसरे फेज में प्रेजेंट है, तो मैंने फेज को ही गलत अगर मेजर कर लिया, ठीक है, तीसरे की बजाय दूसरा फेज था लेकिन मैंने तीसरा फेज बता दिया, तो ये फेज का मेजरमेंट मैंने क्या कर दिया, गलत कर दिया, तो उसकी वजह से आपका क्या हो सकता है, साइक्लिक एरर हो सकता है। साइक्लिक एरर का मतलब क्या है कि साइकिल जो हमने गलत मेजरमेंट कर ली यहाँ पे कि किस पर्टिकुलर साइकिल में हमारी वेव जो वो प्रेजेंट है, और it varies with modulated wavelength, ठीक है, ये हमारी वेवलेंथ के हिसाब से हमारी ये साइक्लिक एरर जो है वो वेव वेरी कर जाएगा। For instruments in good adjustment this error is normally small. और जो मतलब ये तो आपका क्या है कि आपके इंस्ट्रूमेंट में आपकी गलत मेजरमेंट हो गई ना, और जो इंस्ट्रूमेंट्स आपके बढ़िया होते हैं जिनकी एडजस्टमेंट अच्छी होती है उनके अंदर एरर कम आएगा ये, क्योंकि तो इंस्ट्रूमेंटल एरर हो गया ना एक तरीके से। और दिस प्रेजेंस में भी determined by the indication of instruments adjustment, वही है इंस्ट्रूमेंट की एडजस्टमेंट कितनी बेहतर करी है उससे भी हमें ये पता चल जाएगा। और it is usually sinusoidal in nature and a wavelength equal to unit length of EDM, मतलब जैसे आपको भी बताया साइनोसॉइडल नेचर का होता है आपका, ऊपर नीचे साइक्लिक होता है, इसलिए इसको साइक्लिक एरर भी कहा जाता है या फिर शॉर्ट पीरियड पीरियड एरर बोला जाता है। मतलब कम ज्यादा कम ज्यादा होता रहता है एरर आपका, इस तरीके से साइक्लिक पैटर्न फॉलो करता है। और ये एरर लेंथ के ऊपर डिपेंड नहीं करता।
लेंथ के ऊपर डिपेंडेंसी नहीं है इस, इसकी। आपने लेंथ कितनी भी मेजर करी हो या नहीं करी हो तो आपकी मॉड्यूलेशन जो है वो आपकी गलत आपकी रिकॉर्डेड हो गई थी। फ़ेज़ किस फ़ेज़ में वेव प्रेजेंट है ये आपने गलत नोट डाउन किया था। ठीक है? तो <clears throat> ये हमारे errors थे कुछ। इसी के साथ हमारा edm जो है वो हो चुका है complete. Exam point of view से जितनी चीज़ें ज़रूरी थी वो हमने मोस्टली कवर कर ली है यहाँ पे। I hope आप लोगों को चीज़ें समझ में आ गई होंगी। नोट्स आप लोगों को मिल जाएँगे टेलीग्राम चैनल पे, आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। आज के लिए काफ़ी है। Thank you so much. पढ़ते रहो, बढ़ते रहो।